Everyone, my name is Deepak Gupta. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं StringBuilder class के बारे में, राइट। प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था String buffer class क्या होता है, String buffer class के methods भी कवर किया था हमने। अगर जहां आपका छूट गया था प्रीवियस वीडियो देख लो, very very important for the interview purpose, right. चलिए हम बात करते हैं यहाँ पे StringBuilder class के बारे में। देखो StringBuilder class क्या होता है, मैंने डेफिनेशन लिखा है। StringBuilder class is use to create string object that is mutable, which means it can be changed after it is created. मतलब StringBuilder object create करने के बाद जो उसके अंदर कंटेंट है आप मॉडिफाई कर सकते हो। ये String buffer class के अंदर भी पॉसिबल है, इसके अंदर भी सेम है, ठीक है। बट नेक्स्ट देखो डेफिनेशन मैंने क्या लिखा है, StringBuilder class is same as string buffer class except for one important difference, that is it is not synchronized. जो StringBuilder class है आपका ये नॉन सिंक्रोनाइज्ड है। क्लियर है point, it is not synchronized. Clear, which means it is not thread safe. मतलब मल्टीपल थ्रेड्स आप एक साथ एक्सेस कर सकते हो StringBuilder class में, बट String buffer class में आप नहीं कर सकते। क्लियर है ना point, we will discuss practical. Next देखो यहाँ पे पॉइंट लिखा है string buffer class and StringBuilder class both are used to create mutable string object. मतलब समझ गए, mutable मतलब it can be change after it is created. दोनों में हम कर सकते हैं, String buffer class में भी, StringBuilder class में भी। But if synchronization is not required then it is recommended to use StringBuilder class. Clear है, अगर जहाँ सिंक्रोनाइजेशन रिक्वायर्ड नहीं है तो आप यूज करो StringBuilder class. StringBuilder class जो होता है ना, बेसिकली परफॉर्मेंस वाइज फास्ट होता है as compare to string buffer class. Clear है पॉइंट, क्योंकि एक टाइम पे आप मल्टीपल थ्रेड्स आप एक्सेस कर सकते हो StringBuilder class में, बट आप String buffer class में नहीं कर सकते। क्लियर है। और String buffer class के अंदर जितने भी methods है ना, all methods are synchronized. Clear है पॉइंट। और इसके अंदर आपका StringBuilder के अंदर नॉन सिंक्रोनाइज्ड है सारे मेथड, ठीक है। बट एक चीज याद रखना, जो String buffer class के अंदर जितने methods हमने कवर किया ना, एज इट इज आपका यूज होगा StringBuilder class के अंदर। बट इसमें यही एक डिफरेंस है कि ये नॉन सिंक्रोनाइज्ड होगा, क्योंकि ये क्लास ही नॉन सिंक्रोनाइज्ड है आपका StringBuilder class, है ना। चलिए नेक्स्ट है आपका पॉइंट, देखो मैंने यहाँ पे लिखा है, देखो StringBuilder कंस्ट्रक्टर्स। आपका ये जो StringBuilder का ये फोर कंस्ट्रक्टर्स है, है ना, और सेम आपका String बफर क्लास में भी फोर कंस्ट्रक्टर था, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट। देन और इसका जो बाय डिफॉल्ट कैपेसिटी होता है वो होता है सिक्सटीन, ठीक है, StringBuilder class का। और String buffer class का भी सिक्सटीन ही था, हमने प्रैक्टिकल डिस्कस किया था, राइट। और ये देखो methods हमने लिखा है यहाँ पे, ये सारे methods हमने String buffer class में यूज कर चुके हैं, सारा यूज किया है हमने, ठीक है ना। अगर जहां आपका छूट गया तो आप प्रीवियस वीडियो एक बार देख लो। मैं दो तीन मेथड इसमें अभी प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, ये सारे methods हमने कवर कर लिया है, ठीक है ना। चलिए हम एग्जाम्पल बात करते हैं।
तो हम क्या करते हैं, एक फाइल क्रिएट कर लेते हैं। फाइल का नेम दे दिया मैंने यहाँ पे twenty S T R twenty two dot Java, कुछ भी दे सकते हो फाइल का नेम। एंड then मैं एक क्लास क्रिएट कर लेता हूँ माई StringBuilder, ठीक है। देन मेन मेथड, चलिए अब यहाँ पे StringBuilder का ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ मैं। S B reference variable equal to new StringBuilder, और यहाँ पे मैंने लिखा दीपक। मैं इसमें मॉडिफाई करना चाहता हूँ, इस जो StringBuilder ऑब्जेक्ट क्रिएट किया ना, इसके अंदर जो कंटेंट है इसको मॉडिफाई करना चाहता हूँ। तो मॉडिफाई करने के लिए हम यूज करेंगे append मेथड, जो ऑलरेडी हम यूज कर चुके हैं String बफर क्लास में, ठीक है ना। चलिए मैं यहाँ पे मॉडिफाई करना चाहता हूँ String, दैट इज ऐड करना चाहता हूँ गुप्ता, और स्पेस भी दिया तो ये भी काउंट होगा, और मैं इसको प्रिंट करा देता हूँ system dot out dot print L N S B को मैं प्रिंट करा दिया। चलिए अब मैं कंपाइलर ओपन कर लेता हूँ, C M D and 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 C D desktop पे मेरा फोल्डर है, डेस्कटॉप पे चले जाता हूँ। सी डी Java नाम का फोल्डर है डेस्कटॉप पे, चले गया Java नाम के फोल्डर में। Java सी फाइल का नेम है S T R twenty two dot Java. चलिए कंपाइल्स फाइन, क्लास का नेम है माई StringBuilder, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपका मॉडिफाई हो गया कंटेंट, ठीक है ना। जो StringBuilder ऑब्जेक्ट के अंदर कंटेंट है वो मॉडिफाई हो गया, क्लियर है। तो इससे तो आपको पता चल गया कि इसके अंदर जो भी हम लोग कंटेंट राइट करते हैं उसको मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। Example number two, example number two देखो, अब यहाँ पे मैं बाय डिफॉल्ट इसकी कैपेसिटी 16 है, है ना, या और String बफर क्लास का भी सेम है। चलिए हम चेक करके देखते हैं क्या ऐसा है। मैं अभी ये कंटेंट यहाँ से सारा हटा देता हूँ और मैं यहाँ पे चेक करता हूँ उसका डिफॉल्ट कैपेसिटी। चलिए तो आना क्या चाहिए इसका 16। चलिए हम देख लेते हैं 16 आपका आउटपुट आता है कि नहीं। कंपाइल्स फाइन, रन, देखो यहाँ पे 16 आ रहा है। क्लियर है पॉइंट, कोई डाउट? आई होप क्लियर है। अगर जहाँ मैं यहाँ पे कोई कंटेंट इसमें राइट करूंगा तो ये क्या हो जाएगा आपका, देखो मैंने लिखा है दीपक, तो ये आपका कितने कैरेक्टर्स हैं, 6 है, तो इसमें 6 ऐड हो जाएगा, यानी 22 हो जाएगा, क्योंकि 16 तक तो इसका रिजर्व्ड है, ठीक है। तो इसको अगर जहाँ मैं कंपाइल करूं, चलाऊं, देखो यहाँ पे 22 आ रहा है, ठीक है, क्लियर है। चलो इसको भी मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। एग्जाम्पल नंबर 3 देखो, दो तीन मैं करा देता हूँ आपको, ठीक है, ये ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं, ठीक है ना। अगर मैं यहाँ पे सपोज करो ये कैपेसिटी जो है इसको तो हटा देता हूँ, और इसको हमने डिटेल्स में भी डिस्कस कर लिया है प्रीवियस वीडियो में, ठीक है, String बफर क्लास में जो डिस्कस में डिस्कस किया था, ठीक है, ये सारे मेथड्स हम कवर कर चुके हैं। अब यहाँ पे क्या करता हूँ मैं, इसका लेंथ फाइंड आउट करके देखता हूँ, लेंथ मेथड को यूज करके, ठीक है। तो आपका String का लेंथ बताएगा, ठीक है, क्या है इसका लेंथ, सिक्स है, ठीक है ना। तो ये आपको प्रिंट करेगा सिक्स, जो StringBuilder ऑब्जेक्ट के अंदर कंटेंट है आपका String जो पास किया मैंने। तो सिक्स कैरेक्टर्स हैं तो सिक्स पास रिटर्न करना चाहिए, देखो सिक्स, क्लियर है पॉइंट, डन। तो ये चीजें हैं आपका, ये सारे मेथड हमने कवर किया, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, ये हम लोगों ने कवर कर लिया। एग्जाम्पल नंबर फोर, एक और मेथड मैं कवर करके दिखाता हूँ। देखो तो यहाँ पे क्या करता हूँ मैं, S B dot setCharAt method use करता हूँ, सेट कैरेट, ठीक है। तो मैं कैरेक्टर चेंज करना चाहता हूँ किसी इंडेक्स नंबर का, तो index number, sorry index number पे जो भी कैरेक्टर होगा उसका हम उस कैरेक्टर को चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे डी है ना, तो ये जीरो नंबर पोजीशन पे है, ठीक है ना, zero one two three four five तक है, तो इंडेक्स नंबर जीरो पे डी है। मैं यहाँ पे करता हूँ जीरो पे आपका जो हो कैपिटल डी आपका चेंज हो जाए, स्मॉल डी कैपिटल डी में, ठीक है। और मैं इसको प्रिंट करके दिखाता हूँ, लेट मी चेक। ये भी मेथड ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं, ठीक है ना। चलिए मैं इसको कंपाइल करता हूँ, कंपाइल, ओ सॉरी सेमी कॉलन मिस्टेक, सेमी कॉलन दे दो। चलिए कंपाइल्स फाइन। देखो यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे डी आपका चेंज हो गया, स्मॉल से कैपिटल हो गया। देखो यहाँ पे आउटपुट क्लियर है, पॉइंट डन। तो ये सारे मेथड्स जो भी String बफर क्लास के अंदर मेथड्स कवर किए थे, एज इट इज आप यूज करोगे मेथड्स StringBuilder क्लास में, ठीक है। लेकिन एक ही डिफरेंस ये है कि StringBuilder क्लास जो है ना नॉन सिंक्रोनाइज्ड क्लास है, ठीक है ना। तो इसके अंदर जितने मेथड्स है वो क्या होगा, थ्रेड सेफ नहीं है। क्लियर है पॉइंट, डन। एक टाइम पे मल्टीपल थ्रेड्स आप एक्सेस कर सकते हो StringBuilder क्लास में, तो ये फास्ट होता है as compare to string buffer class. तो इसको नोट कर लो, नोट करके आप प्रैक्टिकल करो तभी समझ आएगा, ठीक है ना। हमने तीन चार एग्जांपल डिस्कस किया, तीन चार मेथड, और भी मेथड्स है, ये सारे मेथड्स आप लोग कवर करो, ठीक है ना। ये ऑलरेडी हम String बफर क्लास में कवर कर चुके हैं, अगर जहां आपका छूट गया है तो आप प्रीवियस वीडियो एक बार देख लो, ठीक है। तो आज हमने डिस्कस किया StringBuilder क्लास क्या होता है, विथ एग्जाम्पल हमने कवर किया, ठीक है। अपकमिंग वीडियोस में हम लोग डिफरेंस देखेंगे पॉइंट वाइज कि string buffer class and StringBuilder class में क्या क्या डिफरेंसेस है, राइट, जो इंटरव्यू में बहुत बार पूछा गया है। क्लियर है पॉइंट। तो आज हमने string buffer, uh, builder class cover किया, तो इसको नोट कर लो, नोट करके तब तक आप प्रैक्टिकल करो, ठीक है ना। एंड, uh, लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो यार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.